एवरीवन, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Chhaya Mishra में। गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं भंडारे वाले चने की सब्ज़ी और चना हलवा, सूजी का हलवा, जो कि अष्टमी और नवमी को भोग लगाया जाता है माता रानी का। और ये बहुत इजी स्टेप में बनाना बताएँगे, ना उबालने का झंझट होगा और ना ही इन्हें बनाने का। तो चलिए देखिए, हमने एक कटोरी चने ले लिए थे, हाफ कटोरी, जिनको हमने ओवरनाइट के लिए भिगो कर के रख दिया था। तो ये देखिए फूल कर ऐसे हो चुके हैं कि उंगली से, नाखून से दबाने से ये टूट रहे हैं। तो इसी तरह से हम कर लेंगे। अगर आप बाई चांस भूल जाते हैं भिगोना तो आप पाँच से छः घंटे के लिए गर्म पानी में भिगो करके रख दीजिए और ये हो जाता है। तो चलिए जब तक वो रखते हैं साइड में और बना लेते हैं अपना मसाला। तो देखिए कुछ हम मसाले ले लेंगे, हल्दी पाउडर एक स्पून, और देख सकते हैं कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर एक स्पून। ये तीखी नहीं होती है, इससे सिर्फ कलर अच्छा आता है इसलिए। तो एक स्पून धनिया पाउडर, दो स्पून धनिया पाउडर हम डाल देंगे। और ये डाल देंगे हम थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर। देखिए आप लाल मिर्च की जगह पर आप काली मिर्च डाल सकते हैं। थोड़ी सी हींग, दो से तीन पिंच के करीब। और इसको अब हम पानी डालकर पेस्ट बना लेंगे, जिससे कि हम जब मसाले अपने ऑयल में डालेंगे ना तो वो जलेंगे नहीं और अच्छे से बन जाएंगे। ठीक है, पका लेंगे इनको अच्छे से। तो ये देखिए पेस्ट बन चुका है, हमने डाल दिया है, पानी डालकर पेस्ट बना लिया है इस तरह से। अब इसको साइड में रख देंगे। चलिए फ्लेम पर रखते हैं अपना कुकर, उसमें हम डाल देते हैं ऑयल। तो देखिए तीन से चार स्पून के करीब हमने ऑयल ले लिया है। देखिए इसमें हम टमाटर नहीं ऐड कर रहे हैं, आप अगर टमाटर खाते हो तो आप टमाटर भी ऐड कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। देखिए धुआं आने लगा है हमारे तेल में, तो इसमें डाल देंगे ज़ीरा हाफ टेबल स्पून, हींग थोड़ी सी जीर इसमें छौंक में भी डालेंगे। और वो जो पेस्ट बना करके मसाला रखा था उसको भी हम इसमें डाल देंगे और पका लेंगे। देख सकते हैं इस तरह से हम पकाएंगे चलाते हुए। इससे क्या होगा, मसाले हमारे जलेंगे नहीं और अच्छे से cook हो जाएंगे। देखिए हल्का सा मसाला ड्राई होने लगा, इसमें थोड़ा सा दो स्पून के करीब पानी फिर से डाल देंगे और फिर से पका लेंगे, क्योंकि मसाला पकने में थोड़ा सा टाइम लगता है। तो इसको हम चलाते हुए अच्छे से पका लेंगे। तो देखिए ऑयल हमारा दिखने लगा है ऊपर, तो ये अच्छे से cook हो गया है मसाला। तो अब इसमें हम ऐड करेंगे ऐड करेंगे अपने चने, जो कि हमने भिगो करके रखे थे अच्छे से। देखिए बॉयल नहीं कर रहे हैं, बस ऐसे ही। तो इनको अब हम एक मिनट के लिए मसालों के साथ फ्राई कर लेंगे। उसके बाद हम ऐड करेंगे इसमें पानी। तो देखिए तो देखिए इसमें हम पानी ऐड करेंगे। तो पौन कटोरी हमारा चना था, तो इसमें हम हाफ कटोरी पानी ऐड करेंगे, क्योंकि पानी की क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखेंगे। तो ये देखिए हाफ कटोरी पानी हमने ऐड कर लिया है।
और अब इसको हम चलाते हुए थोड़ा सा चला देंगे ताकि ये सारा कुछ सही हो जाए। और इसमें अब ऐड करेंगे हम नमक, क्योंकि अभी तक हमने नमक नहीं ऐड किया था तो स्वाद के अनुसार नमक ऐड करेंगे। और फिर से एक बार चला देंगे जिससे नमक सब तरफ़ हो जाए। और अब इस कुकर को हम बंद करेंगे इसका ढक्कन और उसके बाद में एक विसल हम बुला लेंगे तेज़ आँच पर। उसके बाद हम पाँच मिनट के लिए इसको धीमी फ्लेम पर छोड़ देंगे, पकने देंगे यानी cook होने देंगे। पाँच मिनट बाद हम कुकर को हटा देंगे फ्लेम से। पाँच मिनट के बाद हम फ्लेम से हटा देंगे तो देखिए वो उतने ही टेस्टी और यम्मी स्वादिष्ट चने बन के आएँगे, जैसे कि भंडारा वगैरह में बनते हैं, हलवाई लोग बनाते हैं। तो चलिए तब तक हम अपना सूजी का हलवा देख लेते हैं, जब तक इसमें विसल आती हैं। तो ये देखिए हमने पैन चढ़ा दिया है अपना, और ये देखिए नॉर्मल सूजी हम ले रहे हैं जो हर कहीं मिल जाती है, मोटे दाने वाली, हलवे वाली सूजी। तो ये देखिए पौन कटोरी हमने सूजी रवा ले लिया है, सूजी यानी। तो और हाफ़ कटोरी ले लिया है घी तो ये इसमें हम ऐड करेंगे करीब करीब दो स्पून हम घी बचा लेंगे। ये देखिए दो स्पून के करीब घी बच गया है। तो आप क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे अपनी सूजी। तो अच्छे से सूजी डालेंगे। तो ये देखिए सूजी डाल दी है अपनी। तो इसको हम cook करेंगे। देखिए इसकी हम कोई नाप से क्वांटिटी नहीं बता रहे हैं, बस इतना देख लीजिए आप कि सूजी मिलाने पर अच्छे से घी पूरी सूजी में हो जाना चाहिए, जैसे कि इस समय देख सकते हैं आप। तो पौन कटोरी हमारी सूजी थी तो हमने ले लिया था हाफ़ कटोरी घी, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है, घी अच्छी मात्रा में होना चाहिए तभी टेस्टी और स्वादिष्ट हलवा बन करके तैयार हुआ। तो देख सकते हैं, और ये सू, सूजी का दाना दाना एकदम खिल करके आएगा क्योंकि हमने घी में इसको भुना हुआ है। तो देख सकते हैं आप खुद पास से देख सकते हैं कि इसमें दाना दाना कितना अच्छे से साफ दिख रहा है, इतने अच्छे से स्पैचुला देख सकते हैं। तो देखिए ये हमारे अब भुनने भुन गया है लगभग। तो इसमें अब हम ड्राई डालेंगे ड्राई फ्रूट जो हमें डालने हैं। तो ये देखिए नारियल, बादाम और का किशमिश, काजू, जो भी ड्राई फ्रूट आपको लेने हैं आप ले सकते हैं आराम से। तो इसको इस भी साथ में भून लेंगे थोड़ा सा, तो ये ड्राई फ्रूट हमारे इसके साथ ही भून जाएँगे। तो देख सकते हैं कलर चेंज होने लगा है। ये आपको अभी आपको डार्क लग रहा है मगर ऐसा नहीं है, बहुत अच्छे से आएगा। तो देखिए हमने पौन कटोरी सूजी ले रखी थी, उसका चार भाग पानी लेंगे क्योंकि हमारी बड़ी है ना, तो उसका चार भाग पानी लेंगे। तो यानी हम लेंगे तीन, साढ़े तीन कटोरी पानी लेंगे इसमें। तो आप देख सकते हैं इस मैनेजमेंट से बनाएँगे ना तो आपका हलवा एकदम परफेक्ट बनेगा, एकदम यम्मी बनेगा इस नाप से अगर आप बनाएँगे। तो देख सकते हैं अभी हमने इसमें चीनी नहीं ऐड करी है, तो हमने चार गुना पानी ले लिया है सूजी का अपना। तो इसको हम क्या करेंगे, cook करेंगे, अच्छे से पकाएँगे यानी। तो ये देखिए बॉयल आने लगा है, तो ये देखिए cook भी होने लगा है।
तो इसको हम क्या करेंगे, ऐसे ही पकाते हुए इसको थिक कर लेंगे। तो ये देखिए गाढ़ा होने लगा है, हमारा थिक होने लगा है। तो ये देखिए इस टाइम पर ये थिक हो गया है। तो क्या करेंगे, अब इसमें हम चीनी अपनी ऐड करेंगे। हमने चीनी पूरी फुल कटोरी भर के ली है। देखिए हमारी पौन कटोरी हलवा था, सूजी थी, पौन कटोरी सूजी थी, तो उसका हमने फुल भर के कटोरी, एक कटोरी ले लिया है चीनी, जिससे कि ये बहुत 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 मीठा और टेस्टी लगेगा। तो ये देख सकते हैं पिघला लिया है। तो ये अच्छे से फिर से हमारा जो सूजी का हलवा था वो एकदम मेल्ट हो चुका है, क्योंकि चीनी मेल्ट हुई है। तो ये देख सकते हैं पतला हो गया। तो इसको भी अब हम पका लेंगे। इस तरह से पकाने से ना हमारा हलवा जो है जूसी और टेस्टी बन करके तैयार होगा, बिल्कुल यम्मी लगेगा। तो देखिए इस तरह से हम cook करेंगे ढक करके, क्योंकि हमने फ्लेम कर दिया धीमी, और इसको हम दो मिनट तक cook कर लेंगे। तो ये देखिए दो मिनट के cook करने के बाद में इसको चला कर देंगे बीच में, और फिर तीन मिनट और हम cook करेंगे इसको ढक करके। देखिए एक बार हमने चला दिया है और हम फिर से ढक कर दे रहे हैं। तो इसको तीन मिनट और ढक लेंगे। और ये देखिए तीन मिनट हो चुके हैं। तो ये देख सकते हैं आप कितना टेस्टी लग रहा है हलवा देखने पर और कितना जूसी लग रहा है। तो ये आप देख सकते हैं। आप जब भी हलवा बनाएं इसी तरह से बनाएं, जो कि आपको बहुत टेस्टी लगेगा खाने में, बच्चे भी बड़ा प्रेम से खाएंगे। तो ये देखिए हलवा हमारा cook हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको थोड़ा पका लिया है हमने, पका लेंगे थोड़ा सा और। ये आप देख सकते हैं इसका दाना दाना एकदम खिल करके आया है सूजी में, हलवे में, और बहुत बहुत रसीला है। तो क्या करेंगे, जो हमारी जो हमने दो स्पून घी बचा करके रखा था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। इसकी वजह से ना हमारा जो हलवा है उसमें घी की महक आएगी और इसमें थोड़ा सा साइन आएगी, हमारा जो सूजी का हलवा है वो उसमें चमक आ जाएगी। तो देखिए इस तरह से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद में से हम करेंगे सर्व। तो पहले देखिए मिक्स कर देंगे। और एक बात गाइस, ये थोड़ा सा इलायची पाउडर एक स्पून के करीब, वो भी हमने मिक्स कर दिया है। ये इतना टेस्टी लगेगा खाने में ना कि आप खाते ही रह जाएंगे। तो इस तरह से मिक्स करेंगे और फिर करेंगे सर्व। और देख सकते हैं कितना यम्मी लग रहा है। तो चलिए सर्व करेंगे बाद में, पहले कुकर देख लेते हैं अपना। विसल हमारी निकल चुकी है, तो आप देख सकते हैं वाव, इतने टेस्टी चने बन कर के तैयार हुए हैं। ये आप देख सकते हैं बिल्कुल सूखे एंड ड्राई, और मसाला एक एक चने पर कोट है बहुत अच्छे से। तो चलिए इसमें थोड़ा सा ट्विस्ट हम अपनी तरफ से देते हैं। इसमें डालते हैं हरी धनिया और फिर मिक्स करके सर्व करेंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम मिक्स कर रहे हैं। देखिए गरम मसाला भी हमने नहीं ऐड किया है, लेकिन खाने में इतना टेस्टी चना बना है कि सच में इस तरह से बनाएंगे ना तो एकदम स्वाद भूल नहीं पाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से हम सर्व करेंगे।
जो कि बहुत बहुत टेस्टी और बहुत यम्मी लगेगा। देख सकते हैं बिल्कुल भी पानी नहीं है, बहुत टेस्टी। तो चलिए अब हलवा सर्व करते हैं। ये देखिए हमारा हलवा जूसी और टेस्टी हलवा बनकर तैयार है। एक बात और गाइस, अभी आपको ये थोड़ा सा गीला गीला लग रहा होगा, लेकिन जैसे ये ठंडा होगा थोड़ा सा और टाइट होगा, जो कि बहुत टेस्टी लगेगा। मगर इसका दाने दाने में एकदम जूस भरा हुआ है। तो ये देखिए थोड़े से बादाम ब्लैक, देखिए थोड़े से बादाम को कट करके हमने डाल दिया है ऊपर से, तो कितना टेस्टी लग रहा है देखने में और कितना यमी लग रहा है। इस तरह से आप भोग प्रसाद बना करके माता रानी को भोग लगाइए तो माता रानी बहुत।